सब्सक्राइब दोस्तों मेरा नाम विकास शर्मा है आज हमारी कंपनी आपके लिए सोया मिल्क ग्राइंडर और उसके साथ लगने वाले उकर्णों या मशीन भी लाई है इन सभी मशीन के द्वारा आप सोया बीन की दाल से लेकर तोफू पनीर को पैकिंग करने की मशीन दिखाएंगे सबसे पहले हैं सोया पील एक सट्रैक्टर यानि सोया बीन की दाल से छिलका अलग करने की मशीन इस मशीन के द्वारा आप सोया मीन की दाल से सोया का छिलका अलग कर दोगे फिर सोया दाल को भिगो दोगे भीगने के बाद सोया मिल्क ग्राइंडर से एक अनुपाफ साप की रेशियो में पानी डाल कर सोया मिल्क ग्राइंडर से दूद बन जाए आपको पूरा दूद निकलते हुए आप हमारी दूसरी वीडियो में देख सकते हो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है नेक्स्ट मशीन है इससे फटे हुए दूद को आप धोती में डाल कर आप इस मशीन के द्वारा पनीर को प्रेस करोगे जिससे पानी अलग और आपका पनीर बन जाएगा लास्ट मशीन है पनीर को पैक करने की इस पनीर वैक्यूम मशीन के द्वारा आप पनीर को पैक कर सकते हो और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी पुरानी वीडियो को देखे उसमें पूरा सेट अप है पनीर पलांट का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है यदि आपको दूर की मशीन जैसे बल्क, मिल्क कूलर, मिल्क ATM मशीन, खोया मेकिंग मशीन, घी मशीन, दही मेकिंग मशीन, मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट, मिल्क क्रीम सेपरेटर, मिल्क एनालाइजर, दूर की बोतले, दही के डब्बे, मिक पाउच पैकिंग मशीन, आटर टैंकर आधी मशीन भी हम निर्माता है हम मशीनों के मनुफक्चर है वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ